आपने अभी तक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए डीप फेक वीडियोस और फोटोज़ के बारे में सुना होगा। क्या आपने ai voice clon और फ्रॉड के बारे में सुना है? आपको बता दें कि मार्केट में एक नया फ्रॉड आया है जिसमें स्कैमर्स आपके माता पिता, भाई बहन, दोस्त या रिश्तेदार की आवाज़ को क्लोन करके आपको कॉल करते हैं और आपको पता चलने से पहले आपको बहुत बड़ा मोटा चूना लग जाता है। तो इससे बचना चाहते हैं तो हम आज इसी एक टॉपिक पे बात करेंगे और उसके बचाव के उपाय के बारे में बात करेंगे। क्या है एक वॉइस क्लोनिंग? सबसे पहले ये बेहद जानना जरूरी है कि ai voice clon fraud आखिर है क्या। दरअसल ai voice cloning में स्कैमर आपके रिश्तेदार, दोस्त, माता-पिता या भाई-बहन की आवाज़ को क्लोन करके सेम वैसी एक आवाज़ तैयार करते हैं एआई के थ्रू, जिसमें आपको कॉल करते हैं और इस कॉल में आप अपनी किसी बुरी सिचुएशन में फंसे होने की बात करते हैं और तुरंत पैसा भेजने की बात करते हैं। जैसे एक बार आप अपने अकाउंट से पैसे भेज देते हैं तो ठीक उसके बाद आपकी कॉल उठाना बंद की जाती है। कुछ दिन पहले एक आया था एक ऐसे ही मामला, कनाडा का मामला था, जिसमें एक महिला को उसके भाई के बेटे का कॉल कनाडा से आता और वो अपनी बुआ को बताता है कि उसकी कार का एक्सीडेंट हो गया है, जिसकी वजह से पुलिस ने उसे अरेस्ट कर लिया है। उसे जमानत के पैसे, जमानत के लिए पैसे की ज़रूरत है, जिसमें महिला एआई कॉल को आपके अपने भाई के बेटे की आवाज़ समझ कर पैसे ट्रांसफ़र कर देती है। लेकिन जब वो भाई के बेटे को कॉल करती है तो उसे पता चलता है कि ये तो फ्रॉड हो गया उसके साथ। जी हाँ, सतर्क होने की ज़रूरत है। हैकर्स बहुत कुछ कर रहे हैं आपके साथ। कैसे बचें? बचने का बहुत सीधा तरीका है अवेयरनेस। अगर आप इस फ्रॉड से बचना चाहते हैं तो आपको अपनी आवाज़ के सैंपल ऑनलाइन नहीं रखना है कहीं भी। साथ ही जब भी इस तरह की पैनिक सिचुएशन वाली कॉल आए तो कॉल डायरेक्ट करने वालों को उसके नंबर पर कॉल करें। अगर वो रिसीव नहीं करता है तो जिसके बारे में क्या कहा जा रहा है कॉल, उसको कॉल करके वेरीफाई कर लें। चाहे भले कितना भी कर ले, उसको आपको कॉल नहीं करना चाहिए कुछ भी, क्योंकि एआई, मैं लिख के बता रहा हूँ, इस वीडियो में बता रहा हूँ, एआई आने वाले लोगों के लिए काल होगा। अभी एआई से वॉइस क्लोनिंग हो रही है, एआई से आगे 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 बहुत कुछ होने वाली है। तो इस तरह की फ्रॉड से बचने के लिए सतर्क रहें, सावधान रहें, क्योंकि पैसा बहुत मेहनत से कमाया जाता है। किसी भी तरह के ऐसे पैनिक कॉल्स आए तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले उसको कॉल करके वेरीफाई कर लें कि अगर वो कॉल उसने ही किया है, किसी और के थ्रू की कराया गया है कॉल। ठीक है, thank you, thank you so much.